नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, मैं Abhishek Mishra आज आप सभी लोगों का हमारे दृढ़ संकल्प पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास 8 की NCERT History का चैप्टर नंबर 2 का Part 2। हमारे आज के इस चैप्टर का नाम है व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है। देखो, पार्ट 1 में हमने जानकारियां प्राप्त की थी कि किस प्रकार से भारतीय शासकों की ताकत कमजोर पड़ गई, इसके बाद में भारत में नई नई रियासतों का उदय हुआ, फिर किस प्रकार से विदेशी जो कंपनियां थी व्यापार के लिए भारत में आई, इनमें सबसे पहले पुर्तगाली आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज आए और इसके बाद में फ्रांसीसी आए। इन्होंने किस प्रकार से भारत में अपनी सत्ता को स्थापित किया, यानी कि व्यापार को स्थापित किया, सत्ता नहीं व्यापार को स्थापित किया। फिर किस प्रकार से भारत में व्यापार को लेकर के मतलब काफी अधिक व्यापार बढ़ा, तो यहां पर चीजें महंगी होने लगी, लोगों के बीच में क्या है कि चैलेंजेस बढ़ने लगे, प्रतिस्पर्धा बढ़ने लगी व्यापारियों के बीच में। फिर कैसे एक व्यापारी से दूसरे व्यापारी के बीच में टकराव बढ़ने लगे, लड़ाइयां होने लगी। फिर ये लोग सेना कैसे लेकर के आए, फिर इसके बाद में इन्होंने कैसे यहां पर अपनी जो गोदाम थी उसके आसपास किलेबंदी करना शुरू कर दिया, फिर किस प्रकार से इन्होंने अपनी बस्तियों को बसाया, फिर किस प्रकार से इनका स्थानीय शासकों के साथ में झगड़ा शुरू होने लगा था। यहां तक के इतिहास को हमने पार्ट 1 में डिस्कस कर लिया। आज के इस पार्ट में की Part 2 में हम डिस्कस करेंगे अंग्रेजों का भारतीय शासकों के साथ में जो लड़ाई स्टार्ट होती, जिसमें सबसे पहली लड़ाई थी Plasi ka yuddh. तो Plasi ka yuddh, फिर बक्सर का युद्ध, आज के इस पार्ट में हम डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि कंपनी ने अपने व्यापार को किस प्रकार से भारत में स्टेबल किया, यानी कि स्थापित किया बहुत ही मजबूत तरीके से। आगे बढ़ते हैं, जिन्होंने पार्ट 1 का वीडियो नहीं देखा है उन सभी लोगों के लिए मैंने पार्ट 1 की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक के माध्यम से जाकर के आप डायरेक्ट पार्ट 1 का वीडियो देख सकते हो। एंड आई होप कि आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया हो, जिन्होंने नहीं किया अभी के भी कर लें, ताकि आपको और भी ऐसे ताजा तरीन वीडियोस मिलते रहें, उनका नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। सबसे पहले हमने यहाँ पर जानकारियां प्राप्त की थी इसमें कि किस प्रकार से भारतीय शासकों की ताकत कमजोर पड़ी। फिर हमने देखा कि पूर्व में ईस्ट इंडिया कंपनी का आना कैसे हुआ, यानी कि आपके पुर्तगाली हो या फिर डच हो, फ्रांसीसी हो या फिर अंग्रेज हो, किस प्रकार से भारत में इन्होंने आए थे, ठीक है। फिर हमने जानकारियां प्राप्त की किस प्रकार से भी ये सारे लोग भारत में आगे व्यापार करने के लिए, तो व्यापारिक प्रतिस्पर्धा कैसे भारतीय बाजार में बहुत तेजी से बढ़ने लगी और चीजों की कीमतें कैसे बढ़ने लगी। फिर हमने देखा कि व्यापारिक कंपनियों के बीच में लड़ाइयां कैसे शुरू होती हैं। फिर हमने यहां पर यह देखा कि किस प्रकार से व्यापार हथियारों की मदद से चलने लगा, यानी कि लोग अपनी सेनाओं को लेकर के आ गए। फिर हमने ये देखा कि किस प्रकार से लोगों ने अपनी किलेबंदियों को बनाया, यानी कि अपनी सुरक्षा खुद तैयार की। भारतीय शासक इनको सुरक्षा प्रदान नहीं कर पाए तो उन्होंने कैसे खुद की सुरक्षा स्वयं तय की। जैसे आप देख रहे हो, चाइना भी पाकिस्तान में एक डैम बना रहा था, एक रोड बना रहा था, तो वहां पर जो पाकिस्तानी थे वो चाइनीज लोगों को, मतलब आतंकवादी जो थे वो चाइनीज लोगों को मार रहे थे। तो चाइनीज सरकार ने क्या किया, सभी को एक एक बंदूक पकड़ा दी कि भाई स्वयं अपनी सुरक्षा करो।
ऐसा यहां पर भी हुआ था। भारतीय शासकों ने व्यापारियों को सुरक्षा नहीं प्रदान कर पाए, इसलिए व्यापारी जो थे वो स्वयं हथियार लेकर के आ गए थे, अपनी सुरक्षा स्वयं करने लगे थे। फिर क्या हुआ, जैसे जैसे स्थानीय शासकों के साथ में इनका टकराव होने लगा, भाई जब ये किलेबंदी बनाने लगे, अपनी सुरक्षा स्वयं करने लगे, तो स्थानीय शासकों के साथ में इनका टकराव भी होने लगा। फिर किस प्रकार से ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल में अपना व्यापार शुरू किया, यहां तक का इतिहास हम पार्ट वन में डिस्कस कर चुके हैं। आज के इस पार्ट में हाँ ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं किस प्रकार से व्यापार से युद्ध की स्थिति पैदा हुई। व्यापार कर रहे थे, व्यापारी थे, युद्ध करने तो आए नहीं थे, लेकिन युद्ध क्यों करना पड़ा ये हमने डिस्कस कर लिया था पार्ट वन में। आज का पार्ट स्टार्ट होता है Plasi ka yuddh से। कहां से? Plasi ka yuddh से, कि Plasi ka yuddh क्यों हुआ, कैसे हुआ एंड इस युद्ध में क्या क्या चीजें घटित हुई। चलिए आगे बढ़ते हैं, और आप लोगों को अगर इसके नोट्स चाहिए तो नोट्स की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जाकर के आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो सबसे पहला पॉइंट मिलता है 1756 में अली वर्दी खान की मृत्यु के बाद में सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने। कंपनी को सिराजुद्दौला की ताकत से काफी भय था। सिराजुद्दौला की जगह कंपनी एक ऐसा कठपुतली नवाब चाहती थी जो उसे व्यापारिक रियासतें और अन्य सुविधाएं आसानी से देने में आनाकानी ना करे। देखो, अगर आपने पार्ट वन पढ़ा हो तो पार्ट वन में हमने आपको बताया था कि किस प्रकार से कंपनी ने औरंगजेब को मना लिया था कि वो बिना कर दिए, बिना टैक्स दिए यहाँ पर व्यापार कर सकें। फिर इसके बाद में जो कंपनी के समस्त अधिकारी थे उन सभी लोगों ने टैक्स देने से मना कर दिया। इसके बाद में जो बंगाल के शासक थे उन्होंने क्या कहा कि भाई आपको टैक्स देना पड़ेगा, नहीं तो व्यापार मत करो, यहां से निकल जाओ। फिर कंपनी और बंगाल के बीच में यहां पर युद्ध की स्थिति पैदा हो गई। अब कंपनी एक ऐसा शासक चाहती थी जो बंगाल में बैठ करके राज तो करे, लेकिन जैसा कंपनी चाहे बिल्कुल वैसे ही राज करे, ताकि वो वहां पर अपना व्यापार कर सके। तो 1756 का टाइम आता है और अली वर्दी खान की मृत्यु हो जाती है। फिर सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बन जाता है। जब सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बनता है तो सिराजुद्दौला एक ऐसा शासक था जो शक्तिशाली शासक था, और सिराजुद्दौला की ताकत से कंपनी को काफी डर लग रहा था कि अगर ये शासक बना रहा तो एक दिन हमको बंगाल से खदेड़ देगा। जब ऐसा लग रहा था तो सिराजुद्दौला चाहती थी कि कोई कठपुतली नवाब यहां पर बैठे, यानी कि जो हमारे इशारों पर काम कर सके। जो अगर यहां पर नवाब बनकर के बैठेगा तो उससे हमको व्यापारिक रियासतें आसानी से मिल जाएं, अन्य सारी सुविधाएं हम आसानी से यहां से जुटा सके। ऐसा नवाब चाहती थी कंपनी जो कि बंगाल में बैठे। तो इसके लिए कंपनी ने क्या किया, कंपनी ने प्रयास किया कि सिराजुद्दौला की जो प्रतिद्वंदी हैं उनमें से किसी एक को नवाब बना दिया जाए, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पाया। फिर कंपनी को कामयाबी जब इसमें नहीं मिली तो कंपनी जवाब में सिराजुद्दौला ने हुक्म दिया कि कंपनी उसके राज्य के राजनीतिक मामलों में टांग अड़ाना बंद करे और किलेबंदी को रोके, बाकायदा राजस्व चुकाए। जब दोनों पक्ष पीछे हटने को तैयार नहीं हुए तो तीस हजार सिपाहियों के साथ नवाब ने कासिम बाजार में स्थित इंग्लिश फैक्ट्री पर हमला बोल दिया। नवाब की फौजों ने कंपनी के अफसरों को गिरफ्तार कर लिया और गोदाम पर ताला डाल दिया। अंग्रेजों के हथियार छीन लिए गए, अंग्रेज जहाजों को घेरे में ले लिया। इसके बाद नवाब ने कंपनी को कोलकाता स्थित किले पर एक किले पर कब्जे के लिए उधर का रुख किया। आप समझो क्या कहा जा रहा है।
देखो, जब कंपनी ने तो ये सोचा कि भाई हम एक ऐसा शासक बैठाल दे बंगाल पर जो हमारे लिए कठपुतली की तरह काम करे, जो हमें रियासतें भी दे सके और अन्य सुविधाएं भी दे सके, इसके लिए इन्होंने क्या किया, जो सिराजुद्दौला था, सिराजुद्दौला के जो प्रतिद्वंदी थे यानी कि जो इनके चैलेंजर थे, जिनसे विरोधी जो इनके थे, उनको नवाब बनाने की कोशिश इन्होंने की। जब कंपनी ये कोशिश कर रही थी तो इस बात का पता चल गया किसको, सिराजुद्दौला को। और सिराजुद्दौला ने तुरंत हुक्म दे दिया कि कंपनी राज्य के जो राजनीतिक मामले हैं कि कौन राजा बनेगा कौन नहीं बनेगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, इसमें टांग अड़ाना बंद कर दे, यानी कि इसमें अपनी दखलंदाजी देना बंद कर दे, नहीं तो टांग काट के फेंक दी जाएगी। इसके साथ ही साथ सिराजुद्दौला ने यह भी हुक्म दिया कि जो आप अपनी किलेबंदी कर रहे हैं इस किलेबंदी को रोको, साथ ही साथ बाकायदा राजस्व भी चुकाओ, बिना राजस्व चुकाए आप यहां पर व्यापार नहीं कर सकते। जब दोनों पक्ष यानी सिराजुद्दौला ने जो हुक्म दिए थे वो अंग्रेज मानने को तैयार नहीं थे और अंग्रेज अपनी राजनीति में टांग अड़ाते चले ही जा रहे थे, तो सिराजुद्दौला ने क्या किया, तीस हजार सैनिकों को लिया और उसके साथ ही साथ नवाब ने कासिम बाजार में जो अंग्रेजों की इंग्लिश फैक्ट्री थी वहां पर हमला बोल दिया। कासिम बाजार में एक अंग्रेजों की इंग्लिश फैक्ट्री थी, उस पर हमला बोल दिया। नवाब की फौजों ने कंपनी के अफसरों को गिरफ्तार कर लिया, जो वहां पर ऑफिसर थे उन सभी को गिरफ्तार किया। साथ ही साथ गोदाम जो थी वहां पर ताला डाल दिया और ताला डालने के साथ ही साथ अंग्रेजों के हथियार भी छीन लिए गए और अंग्रेजों के जो जहाज थे उनको अपने घेरे में यानी कि अपने अंडर में ले लिया, कस्टडी में ले लिया। इसके बाद में नवाब ने जो कंपनी थी, कंपनी का कोलकाता में स्थित एक इलाका था, ठीक है, तो कंपनी ने कोलकाता में स्थित किले पर कब्जे के लिए रुख कर दिया कि भाई जो तुम्हारा कोलकाता में जिसे पहले कालीकत कहा गया था, ठीक है, जहां पर इन्होंने सबसे पहली अपनी इंग्लिश फैक्ट्री डाली थी, तो वहां पर इन्होंने कब्जा करने के लिए जो ये सिराजुद्दौला था इसने उधर के लिए मुंह मोड़ दिया कि भाई हम वहां जाएंगे और तुम्हारे उस भी इलाके पर कब्जा कर लेंगे, ठीक है। फिर क्या हुआ आगे बढ़ के देखते हैं। कलकत्ता के हाथ से निकल जाने पर जो निकल जाने की खबर सुनने पर मद्रास में तैनात कंपनी के अफसरों ने रॉबर्ट क्लाइव रॉबर्ट क्लाइव थे, इनके नेतृत्व में सेनाओं को रवाना किया। देखो क्या हुआ, जब कलकत्ता में सिराजुद्दौला ने अटैक किया और वहां से उनकी फैक्ट्री को अपने अंडर में कर लिया, तो क्या हुआ, जो मद्रास में इनकी एक और फैक्ट्री थी, ठीक है, तो मद्रास में एक रॉबर्ट क्लाइव थे, ठीक है, तो रॉबर्ट की क्लाइव में अंग्रेजों ने सेना को भेजा कि भाई जाओ और आप जाकर के कलकत्ता में जो हमारी किला था, ठीक है, जो हमारी फैक्ट्री थी, उसको आप फिर से विजिट करो, ठीक है। क्या हुआ, कलकत्ता जब हाथ से चला गया तो ये खबर अंग्रेजों के कान में पड़ी। ये खबर सुनने के बाद में मद्रास में तैनात कंपनी के अफसरों ने रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में सेनाओं को रवाना किया। इसके बाद में नवाब के साथ लंबे समय तक सौदेबाजी चलती रही कि भाई सौदेबाजी कर ली जाए, ठीक है, मतलब समझौता हो जाए, युद्ध ना हो तो बहुत ही अच्छी बात है, दोनों पक्षों को फायदा होगा। आखिरकार सत्रह सौ सत्तावन में, कब? 1757 में, 1757 में Plasi ka yuddh हुआ। Plasi ka yuddh कब हुआ? सत्रह सौ सत्तावन में। बंगाल के नवाब थे जिनका नाम था सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला के खिलाफ रॉबर्ट क्लाइव ने Plasi के मैदान में कंपनी के सेनाओं का नेतृत्व किया और युद्ध हुआ। जब युद्ध हुआ तो इस युद्ध में सिराजुद्दौला की हार हुई और हार के पीछे सबसे बड़ा कारण कौन था? मीर जाफर। याद कर लीजिए कौन था? मीर जाफर। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मीर जाफर कौन था? मीर जाफर सिराजुद्दौला का एक सेनापति था, ठीक है, क्या था? एक सेनापति था। तो मिराजु सिराजुद्दौला के जितने सेनापति थे उनमें से एक था मीर जाफर। मीर जाफर की सेना ने, जो मीर जाफर की टुकड़ियां थी, उन्होंने कंपनी का साथ दिया और युद्ध में हिस्सा नहीं लिया। अब अभी देखो, जैसे यूक्रेन पर जैसे रूस ने हमला किया, ठीक है, तो इसमें क्या है कि सभी जितने भी देश थे उन्होंने यूक्रेन के पक्ष में और रूस के विरोध में अपने अपने वोट डाले, बट भारत एक ऐसा देश निकला जिसने रूस का साथ देते हुए वोटिंग ही नहीं की। इसी प्रकार से जो मीर जाफर था, जब कंपनी और सिराजुद्दौला के बीच में युद्ध शुरू हुआ तो मीर जाफर ने कंपनी का साथ देते हुए अपना युद्ध में भाग ही नहीं लिया। इनके पास में बहुत बड़ी सेना थी तो इन्होंने भाग ही नहीं लिया। जब भाग नहीं लिया तो सिराजुद्दौला इस यहाँ पर कमजोर पड़ गया और इसके बाद में सिराजुद्दौला की यहाँ पर हार हो गई, ठीक है। जब ये हार हुई तो क्या हुआ, Plasi की जंग के बाद में सिराजुद्दौला को मार दिया गया कि भाई तुम बहुत खतरनाक हो, तुमको मार दिया दिया जाए, और फिर मीर जाफर को नवाब बना दिया गया। Plasi की जंग इसलिए महत्वपूर्ण मानी जाती है क्योंकि भारत में कंपनी की ये पहली सबसे बड़ी जीत थी। सबसे पहला कंपनी ने युद्ध यही लड़ा और सबसे बड़ा युद्ध था ये, इसके साथ ही साथ जीता। याद रखना, प्रश्न आएगा कि कंपनी की पहली सबसे बड़ी जीत कहाँ हुई थी, किस युद्ध में हुई, तो Plasi के युद्ध में। Plasi का युद्ध कब हुआ, तो सत्रह सौ सत्तावन में हुआ। Plasi का युद्ध किसने लड़ा था, तो रॉबर्ट क्लाइव थे अंग्रेजों की तरफ से, जो कि सेना का मतलब सेना का प्रतिनिधित्व कर रहे थे, और साथ ही साथ सिराजुद्दौला था बंगाल का नवाब जिसके साथ में हुई थी। और सिराजुद्दौला की हार क्यों हुई, तो मीर जाफर की वजह से हुई, जिसने इस युद्ध में उनका साथ नहीं दिया था। आगे बढ़ते, अगला मिलता है आपको Baksr ka yuddh. बक्सर का युद्ध क्या क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसको भी समझो। देखो कंपनी अभी भी जब ये जब इन्होंने कंपनी ने क्या किया था, जब कंपनी ने मीर जाफर को यहाँ पर शासक बना दिया था, इसके बाद भी कंपनी अभी भी क्या हुआ था कि जब कंपनी ने बंगाल में ये युद्ध जीत लिया, इसके बाद भी कंपनी शासन की जिम्मेदारी संभालने के लिए तैयार नहीं थी। देखो बंगाल को तो इन्होंने जीत लिया, लेकिन ये चूंकि ये व्यापारी थे और विदेशी कंपनी थी, तो ये क्या है कि यहाँ पर शासन की जिम्मेदारी पूरी लेने के लिए तैयार नहीं थे। उसका मूल उद्देश्य था, जो कंपनी थी इनका मूल उद्देश्य था कि व्यापार को फैलाना, किस प्रकार से अपना व्यापार फैलाया जाए। जल्द ही कंपनी को यह एहसास होने लगा कि ये जो रास्ता है आसान नहीं है, मतलब ये कंपनी को एहसास होना कि जो कठपुतली नवाब है ये हमेशा कंपनी के इशारों पर नहीं नाच सकते कि कठपुतली नवाब को बैठा दो, उसके आधार पर मतलब उससे जैसा चाहो अपने अपने काम करवाओ और हम अपने व्यापार को फैलाएंगे, ठीक है। लेकिन कंपनी को ये जल्द ही एहसास होने लगा कि जो कठपुतली नवाब हैं वो हमेशा कंपनी के वफादार नहीं रह सकते, क्योंकि भारतीय शासक जो हैं इनमें क्या है कि जनता के सामने भी तो इनको मतलब प्रजा के नज़रों में अपना सम्मान संप्रभुता को दिखाना पड़ता था इनको कि भाई हम भी मतलब शासक हैं तुम्हारे। तो अगर जनता को ऐसा लगेगा, अब जैसे आप इधर देखो जो मनमोहन सिंह थे बहुत ही अच्छे शासक थे, ठीक है। मनमोहन सिंह जो प्रधानमंत्री बने थे इनके पास में बहुत ही टैलेंट था, लेकिन ये बोलते नहीं थे, ठीक है, बोलते नहीं थे और चुप रहते थे। ये लोग लोगों को ऐसा लगता था कि कैसा शासक है ये, बहुत ही अच्छे शासक थे, उन्होंने हमारी अर्थव्यवस्था को बहुत ही अच्छा मतलब मेंटेन किया, लेकिन क्या है कि वो बोलते नहीं थे, इस वजह से लोगों को पसंद नहीं आए। अब हमारे मोदी जी को देख लो, मोदी जी इतना बोलते हैं कि मतलब लोग कहते हैं कि बहुत ज़्यादा बोलने लगते हैं कभी कभी, मतलब फेंकते बहुत हैं। तो यहाँ पर क्या है, जो बंगाल के कठपुतली नवाब थे ये अगर ना बोले तो जनता को ऐसा लगता कि भाई ये तो बेकार के शासक, इनको हटाया जाए, ठीक है। तो जो कठपुतली नवाब थे इनको भी कभी कभी अपनी प्रजा के नज़रों में सम्मान और संप्रभुता का दिखावा करना पड़ता था कि भाई हम ऐसा नहीं कि हम गुलाम बन गए कंपनी के, हम शासक हैं और शासक बन के रहेंगे, ऐसा दिखावा करना पड़ता था। इसलिए कंपनी के मतलब इशारों पर हमेशा ये नहीं नाचते थे जो शासक थे, ठीक है। इसलिए कंपनी को ऐसा लगने लगा था कि भाई मतलब ये रास्ता सरल नहीं है, आसान रास्ता नहीं कि कठपुतली नवाब को बना लिया जाए और उसके आधार पर अपने पूरे के पूरे शासन को चलाएं, ऐसा इनको लगने लगा था कि ये आसान रास्ता नहीं है। फिर क्या हुआ, जब मीर जाफर ने कंपनी का विरोध किया, ठीक है, क्या हुआ धीरे धीरे, पहले तो मीर जाफर कंपनी का साथ देता रहा, लेकिन फिर धीरे धीरे मीर जाफर ने भी कंपनी का विरोध किया। जब मीर जाफर ने कंपनी का विरोध किया तो कंपनी ने उसे हटा दिया और मीर कासिम को नवाब बना दिया। किसको? मीर कासिम को। अच्छा, जो मीर कासिम था, ठीक है, जब मीर कासिम परेशान करने लगा तो बक्सर का युद्ध हुआ 1764 में। दो चीजें याद रखना, देखो 1757 में युद्ध हुआ आपका Plasi का, ठीक है, कब? 1757 में किसका युद्ध हुआ? Plasi ka yuddh. और 1764 में युद्ध होता है आपका बक्सर का, ठीक है। 1757 में जो Plasi ka yuddh हुआ था किसके बीच में हुआ? सिराजुद्दौला और अंग्रेजों के बीच में। अंग्रेजों के मतलब सेना को कौन मेंटेन कर रहे थे? और रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है। अब जो बक्सर का युद्ध हुआ था किसके बीच में हुआ था? बक्सर का जो युद्ध हुआ था ये मीर कासिम और अंग्रेजों के बीच में हुआ था, ठीक है। पूरी कहानी क्या हुई, जब कंपनी ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया तो थोड़े दिनों तक तो मीर जाफर कंपनी का वफादार बना रहा, लेकिन फिर मीर जाफर को भी जनता के सामने अपनी संप्रभुता, अपने आप को राजा, इन्होंने अपना सम्मान प्राप्त करने के लिए जनता के सामने दिखावा करना शुरू कर दिया। जब दिखावा करना शुरू किया तो कंपनी को लगा कि भाई ये भी हमें मतलब ये कंपनी का विरोध करने लगा था, ठीक है। फिर कंपनी ने मीर जाफर को हटा दिया, कहा तुम निकलो यहां से, भागो यहां से, और फिर मीर कासिम को नवाब बना दिया। और जब मीर कासिम परेशान करने लगा तो बक्सर का युद्ध हुआ 1764 में कंपनी और मीर कासिम के मध्य में। इस युद्ध में कंपनी की जीत हुई और कंपनी की जीत के बाद में मीर कासिम को बंगाल से बाहर कर दिया गया कि भाई आप बाहर से जाओ, बंगाल के बाहर जाओ, और फिर से मीर जाफर को ला करके दोबारा नवाब बना दिया गया। इसके बाद में नवाब को हर महीने पांच लाख रुपए कंपनी को चुकाना तय कर दिया गया कि भाई आप हर महीने पांच लाख रुपए चुकाओगे ताकि बंगाल के जो नवाब है इनकी ताकत ज्यादा बढ़ ना सके और साथ ही साथ ये कंपनी के वफादार बने रहे। मतलब ये साबित करना होता था पांच लाख रुपए देकर के कि आप कंपनी के वफादार हो, ठीक है। फिर क्या हुआ, सत्रह सौ पैंसठ तक में जब मीर कासिम की मृत्यु हुई तब कंपनी तब तक कंपनी के इरादे बदल चुके थे। कठपुतली नवाबों के साथ अपने खराब अनुभवों को देखते हुए क्लाइव जो थे, रॉबर्ट क्लाइव, इन्होंने ऐलान किया था कि हमें खुद ही नवाब बनना पड़ेगा। देखो क्या हुआ, सत्रह सौ पैंसठ में मीर जाफर की मृत्यु हो गई थी। सत्रह सौ चौंसठ में मीर जाफर को दोबारा से जब नवाब बनाया गया था तो एक साल बाद ही उसकी मृत्यु हो गई थी। जब मीर जाफर की मृत्यु हुई तो उसके बाद में कंपनी के इरादे बदल गए। कंपनी को ऐसा लगने लगा कि भाई जो कठपुतली नवाब हैं ये हमारे साथ में अच्छे व्यवहार नहीं करेंगे और अब हमें खुद ही नवाब बनना पड़ेगा। ये रॉबर्ट क्लाइव ने ऐलान कर दिया। फिर बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को मुगल सम्राट ने कंपनी को बंगाल के दीवान नियुक्त कर दिया कि भाई आज से आप बंगाल के दीवान हैं। मुगल सम्राट जो थे उन्होंने कंपनी को बंगाल का दीवान सत्रह सौ पैंसठ बारह अगस्त को नियुक्त कर दिया। दीवानी मिलने के कारण कंपनी को बंगाल के विशाल राजस्व भंडार का नियंत्रण मिल गया। देखो बंगाल का जो राजस्व था वो बहुत ही ज्यादा था, ठीक है। बंगाल में पहले बहुत ज्यादा राजस्व मिलता था, ठीक है। वैसे हमेशा मतलब हर राज्य ही हमारा ऐसा था क्योंकि पहले आमदनी का प्रमुख स्रोत थी खेती और हर व्यक्ति खेती किया करता था। आज के जैसे नहीं कि भाई मोदी के पीछे पड़े हैं, योगी के पीछे पड़े, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री नेताओं के पीछे भाग रहे हैं कि भाई हमको रोजगार दो, रोजगार दो, भाई रोजगार दो, रोजगार दो, ऐसे थोड़ा मिलेगा रोजगार। खुद करके दिखाओ ना, साबित करो अपने आप को, जो जिस लायक होता है उसे वही मिलता है, एक चीज याद रखना, ठीक है। तो क्या हुआ, जब बारह अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को बंगाल का बंगाल की दीवानी कंपनी को मिल गई तो बंगाल का जो राजस्व था उस पर पूर्ण नियंत्रण कंपनी का हो गया। देखो इस समय तक क्या था, कंपनी भारत में जो भी चीजें खरीदती थी वो ब्रिटेन से लाए हुए सोने और चांदी के बदले खरीदते थे, क्योंकि ब्रिटेन के पास में कोई भी ऐसी चीज थी ही नहीं जो भारत में आकर के बेच सके। या पूरे यूरोप में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं थी जो भारत में आकर के ये बेचे, क्योंकि भारत में हथियार भी बनते थे, मसाले भी बनते थे, कपड़े भी बनते थे, मोबाइल फ़ोन वगैरह तो उस टाइम थे नहीं जो अगर के यहाँ पर बेच दोगे, ठीक है। तो मतलब जो भी चीज़ यहाँ से कंपनी लेकर के जाती थी वो सोने और चांदी के बदले ही ले जाते थे। इसीलिए भारत को सोने की चिड़िया कहा गया, क्योंकि भारत में पूरे यूरोप का सोना आकर के धीरे धीरे इकट्ठा होने लगा था, ठीक है, क्योंकि उस समय ब्रिटेन के पास भारत को बेचने के लिए कोई चीज़ नहीं थी। Plasi की जंग के बाद ब्रिटेन से सोने की निकासी कम होने लगी और बंगाल की दीवानी से मिलने मिलने के बाद ब्रिटेन से सोना लाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। देखो क्या हुआ, जब Plasi का जंग हुआ इसके बाद में जो ब्रिटेन से सोना आ रहा था वो कम कर दिया गया कि भाई बंगाल में थोड़ी बहुत आमदनी हो जाती है, यहीं से हम व्यापार करेंगे, ठीक है, और सोना कम लाने लगे। लेकिन जैसे ही बंगाल की दीवानी अंग्रेजों को मिल गई तो अंग्रेजों ने क्या किया, सोना लाना ही बंद कर दिया। क्या किया इन्होंने, सोना लाना ही बंद कर दिया। जो बंगाल से आमदनी होती थी उसी से ये अपने खर्चे चलाने लगे। फिर अगला पॉइंट मिलती है, कंपनी के अफसर नवाब बन बैठे। अब देखो क्या हुआ, इनको नवाबी तो मिली ही गई थी, ठीक है, इनको क्या वो दीवानी मिल गई थी, ठीक है। इसके बाद में नवाब कैसे बन बैठे इस चीज को समझो। नवाब बनने के बाद कंपनी के पास अब सत्ता और ताकत दोनों थी। बंगाल की जब कंपनी नवाब बन गई तो बंगाल की सत्ता भी इनके पास में थी और ताकत भी थी। कंपनी हर कर्मचारी कंपनी का हर कर्मचारी नवाबों की तरह जीने के ख्वाब देखने लगा। अब जो नवाब थे वो कैसे जीते थे, समझ रहे हो, सब नवाबों की जिंदगी एकदम अल्ट्रा लेवल की थी। मतलब कितनी भी औरतें अपने पास मिलता रखते थे, मतलब मदिरा वगैरह का पान खूब करते थे, जो चाहते थे उसके साथ में जैसा चाहते थे वैसा करते थे, मतलब फुल फुल एंजॉय करते थे पूरी लाइफ में, ठीक है। तो कंपनी का जो हर कर्मचारी था वो चाहता था कि भाई हम नवाबों की तरह जिंदगी जिएंगे, नवाबों की तरह हर कंपनी का कर्मचारी जिंदगी जीने के ख्वाब देखने लगा। Plasi के युद्ध के बाद बंगाल के असली नवाबों की इस बात के लिए बाध्य कर दिया गया। जब Plasi का युद्ध हुआ इसके बाद में जो बंगाल के असली नवाब थे उनको इस बात के लिए बाध्य किया गया कि वे कंपनी के अफसरों को निजी तोहफे के तौर पर अपनी जमीन और पैसा दें, ठीक है। जो उनकी जमीन और पैसा थी वो तोहफे के रूप में कंपनी को दे दी। इसके लिए बाध्य कर दिया गया किनको, जो बंगाल के असली नवाब थे उनको Plasi के युद्ध के बाद में। फिर रॉबर्ट क्लाइव जो थे, खुद रॉबर्ट क्लाइव ने ही भारत में बेहिसाब दौलत जमा कर ली थी। रॉबर्ट क्लाइव जो थे, जिन्होंने बंगाल को जीता था, उन्होंने यहाँ पर भारत में बेहिसाब दौलत जमा कर ली थी। 1743 में जब वो इंग्लैंड से मद्रास में आए थे, मद्रास जो कि आज के टाइम चेन्नई नाम से जाना जाता है, जब यहाँ पर आए थे तो उनकी उम्र 18 साल थी। कितनी थी? 18 साल थी। अब 18 साल की उम्र में वो अपना देश छोड़ करके विदेश में आ गए थे व्यापार करने के लिए, ठीक है। 1767 में यानी कि 1767 में जब वह दो बार गवर्नर बने, जब वो दो बार गवर्नर बनने के बाद में हमेशा के लिए भारत से रवाना हुआ तो उसकी दौलत थी चार लाख एक हज़ार एक सौ दो पाउंड, बहुत ज़्यादा दौलत थी। जब वो यहाँ पर आया था तो उसके पास में कुछ नहीं था व्यापार करने के अलावा, ठीक है, व्यापार करने के लिए आया था। लेकिन जब वो यहाँ से गया कितने साल बाद, 1743 में आया था और 1767 में गया, यानी कि इधर तरफ कितने बीस तीस साल लमसम यहाँ पर रहा, लमसम ये कुछ सत्रह अठारह साल यहाँ पर रहा था, ठीक है, सत्रह अठारह साल यहाँ पर रहा। तो उस बीच में इसने मतलब इतनी दौलत जमा कर ली थी चार लाख ग्यारह एक चार लाख एक हज़ार एक सौ दो पाउंड के बराबर, ठीक है। दिलचस्प इसमें पता सबसे मतलब दिलचस्प इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब इनको गवर्नर बनाया गया था, दिलचस्प बात यह है कि गवर्नर के अपने दूसरे कार्यकाल में कंपनी के भीतर भ्रष्टाचार फैल गया, तो भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए इनको यहाँ पर भेजा गया था, ठीक है, भ्रष्टाचार को खत्म करने का इनको काम सौंपा गया था। लेकिन 1772 में ब्रिटिश संसद में इनको खुद भ्रष्टाचार के आरोप में अपनी सफाई देनी पड़ी। क्या हुआ था, देखो कंपनी के भीतर जब बंगाल के नवाबी बन गई थी तो धीरे धीरे कंपनी के भीतर भ्रष्टाचार फैलने लगा था, क्योंकि हर कंपनी का अधिकारी नवाबों की तरह जिंदगी जीना चाहता था, ठीक है। जब नवाब की तरह जिंदगी जीना चाहता था तो बेहिसाब दौलत जमा करने लगा।
जब बेहिसाब दौलत जमा करने लगा तो कंपनी के साथ में ये लोग दगेबाजी भी करने लगे, क्योंकि खुद का व्यापार भी चलाने लगे थे, तो कंपनी के साथ भी थोड़ी बहुत ये लोग दगेबाजी करते थे। तो जो भ्रष्टाचार ये फैल रहा था इसको खत्म करने के लिए रॉबर्ट क्लाइव को यहाँ पर दूसरी बार ये गवर्नर बनाया गया। जब दूसरी बार इनको गवर्नर बनाया गया था तो मतलब क्या हुआ था, इन्होंने भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए बनाया गया था, लेकिन इन्होंने खुद इतना भ्रष्टाचार किया कि 1772 में ब्रिटिश संसद में इन्हें उसे खुद पर ही मतलब खुद भ्रष्टाचार के आरोप इनके ऊपर लगे। फिर इनको अपने सफाई देनी पड़ी कि भाई हमने भ्रष्टाचार नहीं किया, ऐसा ऐसा सफाई देनी पड़ी। सरकार को उसकी अकूत संपत्ति के स्रोत संदेहास्पद लग रहे थे, यानी कि जब यहाँ से गया तो उसके पास में बहुत ज़्यादा संपत्ति थी और वो स्रोत जो थे संपत्ति के बहुत ही संदेहास्पद लग रहे थे, यानी कि संदेह की दृष्टि से उनको देखा जा रहा था। उसे भ्रष्टाचार के आरोपों से तो बरी कर दिया गया, यानी कि भ्रष्टाचार में इनको क्या हुआ था कि साबित तो नहीं कोई कर पाया, ठीक है, इसलिए इनको भ्रष्टाचार के आरोपों से बरी कर दिया गया। लेकिन 1774 में उसने आत्महत्या कर ली। अब एक चीज समझो, जैसे कि हमारे दिल्ली के केजरीवाल साहब हैं, कौन थे, कौन थे मतलब इनकम टैक्स में थे, ठीक है। इनको टैक्स चुराने की, टैक्स छिपाने की, भ्रष्टाचार करने की हर एक ट्रिक पता है, क्योंकि ये इनकम टैक्स में ऑफिसर थे, ठीक है। तो कितनी भी कोई कोशिश कर लिए इनका भ्रष्टाचार कोई पकड़ नहीं पाएगा अगर ये भ्रष्टाचार करें तो। उसी तरह से जो ये गवर्नर यहाँ पर दूसरे कार्यकाल में बनाए गए थे रॉबर्ट क्लाइव, ये यहाँ पर भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए आए थे, यानी भ्रष्टाचार कहाँ कहाँ पर हो रहा है, कैसे हो रहा है, इसका इनको पूर्ण अंदाजा था। इसलिए उन्होंने जैसे भ्रष्टाचार किया वो केवल यही जानते थे, इनकी तोड़ इनके पास में सारे थे, तो कोई भी मतलब ब्रिटिश संसद में ये साबित नहीं कर पाया कि कैसे इन्होंने भ्रष्टाचार के कोई सबूत नहीं मिला, ठीक है। और साथ ही साथ इन्होंने मतलब वहां पर अपनी सफाई भी दे दी थी। फिर 1774 में इन्होंने आत्महत्या कर ली, क्योंकि इसका किसी को कोई पता नहीं चला। आगे बढ़ते हैं। कंपनी के सभी अफसर क्लाइव की तरह दौलत इकट्ठा नहीं कर पाए थे जितनी रॉबर्ट क्लाइव ने कर ली थी। बहुत सारे अफसर साधारण परिवारों से यहाँ पर आए थे और वे भारत में ठीक ठाक पैसा कमाकर ब्रिटेन लौटकर आराम की जिंदगी जीना चाहते थे। जो जीते वो जीते जी धन दौलत जमा करके यहाँ से चले गए, उन्होंने आलीशान अपनी जिंदगी जी, ठीक है। अब जब देखो ऐसे समझो, जैसे कि अपने भारत देश में कई सारे ऐसे लोग हैं जो सरकारी नौकरी करना चाहते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे हैं जो सरकारी नौकरी करना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी को जीने के लिए कि भाई उनको पैसा मिल जाए, उनकी ज़िंदगी अच्छी खासी चल जाए। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जाना चाहते हैं भ्रष्टाचार करने के लिए कि भाई हमको नौकरी मिल जाए, यहाँ से इतनी घूस लेंगे, वहाँ से उतनी घूस लेंगे। जैसे कि आप नेताओं को देखते हो, कुछ नेता तो ऐसे होते हैं, मतलब हजार में एक आप कह सकते हो, ऐसे नेता आपको मिल जाएंगे जो क्या है कि देश की सेवा करना चाहते हैं, लेकिन अधिकतर नेता आपको ऐसे मिलेंगे जो भ्रष्टाचार ही करते हैं। उसी तरह से जो अंग्रेज यहाँ पर व्यापारी आए थे उनमें से कुछ तो ऐसे थे जो यहाँ पर दौलत इकट्ठा करने के लिए आए थे, जैसे कि रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है।
कुछ नहीं, मतलब यहाँ पर सभी का इस्तेमाल करेंगे। जितने भी यहाँ पर अंग्रेज अधिकारी आए थे वो सभी दौलत इकट्ठी करने के लिए आए थे, लेकिन कुछ साधारण परिवारों से भी आए थे जो ये चाहते थे कि वो यहाँ से इतना पैसा कमा लें कि ब्रिटेन जाने के बाद में उनकी ज़िंदगी आसान हो जाए, मतलब आराम से वो अपनी ज़िंदगी जी सकें। जो लोग जीते जी, यानी कि जो लोग जिंदा रहे और इंग्लैंड चले गए वापस, मतलब जिंदा रहते हुए इंग्लैंड वापस चले गए, उन्होंने वहां पर अपना आलीशान जीवन जिया। क्योंकि देखो भारत में लड़ाइयां काफ़ी होती रहती थी और बहुत सारे अंग्रेजों को यहाँ पर मारा भी गया। तो जो जिंदा चले गए उन्होंने इंग्लैंड जाकर के अपनी आलीशान मतलब राजाओं वाली जिंदगी जी। उन्हें वहां पर इंग्लैंड में नवाब, क्या नवाब, ठीक है, नवाब कह के बुलाया जाता था, ठीक है। ये जो नवाब शब्द है ये भारतीय शब्द नवाब का अंग्रेजी संस्करण बनाया गया था उस समय तक, ठीक है। तो जो भी यहाँ से जाकर के इंग्लैंड में अपनी आलीशान जिंदगी जीता था उसको वहां पर नवाब कहा जाता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट है कंपनी का फैलता शासन, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कैसे इन्होंने अपने शासन को फैलाया था। अंग्रेजों ने भारतीय रियासतों का अधिग्रहण करने से पहले विभिन्न राजनीतिक, आर्थिक और कूटनीतिक संसाधनों का इस्तेमाल किया। बक्सर की लड़ाई 1764 के बाद कंपनी ने भारतीय रियासतों में रेजिडेंट तैनात कर दिए थे। क्या किया? रेजिडेंट तैनात किए गए। देखो क्या हुआ, जब कंपनी यहां पर आई तो कंपनी ने भारतीय रियासतों का जो अधिग्रहण किया था, अधिग्रहण करने से पहले इन्होंने राजनीतिक काफी सारे राजनीतिक दांव पे चले, काफी सारे आर्थिक दांव पे चले, काफी कूटनीति का इस्तेमाल किया और इन सभी के साथ में इन्होंने बक्सर की लड़ाई लड़ी, उसको जीता। और बक्सर की लड़ाई जब इनके साथ में हुई तो इसके बाद में इन्होंने हर राज्य में एक रेजिडेंट तैनात कर दिया। अच्छा, रेजिडेंट किसे कहते हैं ये भी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। कंपनी द्वारा तैयार तैनात ये रेजिडेंट कंपनी के राजनीतिक या व्यावसायिक प्रतिनिधि होते थे। जो भी राजनीति के मतलब फेरबदल होते थे, राजनीति के क्षेत्र में जो भी निर्णय लिया जाता था उसमें रेजिडेंट अपना राय देते थे और रेजिडेंट का ही निर्णय अंतिम होता था। जो रेजिडेंट चाहते थे वही होता था, ठीक है। इसके साथ साथ जो कंपनी व्यापार करती थी तो व्यापारी प्रतिनिधि होते थे, ठीक है। उनका काम कंपनी के हितों की रक्षा करना और उन्हें आगे बढ़ाना था। जो ये रेजिडेंट थे इनका काम क्या था? इनका काम था इनका काम था कि कंपनी के हितों की रक्षा करो, मन मतलब कोई भी कंपनी का अहित ना कर सके, कंपनी का कोई भी कहीं पर भी घाटा ना हो, साथ ही साथ कंपनी की रक्षा हो सके, मतलब कोई भी ताकत जो है कंपनी को हानि ना पहुंचा सके। रेजिडेंट के माध्यम से कंपनी के अधिकारी जो थे भारतीय राज्यों के भीतरी मामलों में दखल देने लगे, क्योंकि जो रेजिडेंट थे वो राजनीतिक भी यहाँ पर राजनीतिक प्रतिनिधि होते थे कंपनी की तरफ से। कंपनी जो चाहती थी रेजिडेंट के माध्यम से करवाती थी। अलग मतलब अगला राजा कौन होगा, किस पद पर कौन बैठेगा, ठीक है, बैठाया जाएगा, इस तरह की चीजें कंपनी के अफसर ही तय करना चाहते थे। और रेजिडेंट के माध्यम से ये सारे लोग ये करने करने लगे थे कि भाई अगला शासक कौन होगा, ठीक है, अगला जो है तो इस पद पर कौन बैठेगा, उस पद पर कौन बैठेगा, हर निर्णय ये रेजिडेंट ही लेने लगे। जो रेजिडेंट होते थे इस एक प्रकार से राजा की तरह रहते थे और जो शासक होता था वो कठपुतली होता था रेजिडेंट का, जैसे रेजिडेंट चाहता था वैसा ही करता था। आगे बढ़ते हैं।
कंपनी द्वारा भारतीय राज्यों पर कब्जे की प्रक्रिया में सहायक संधि का प्रयोग किया गया था। जो मतलब भारतीय राज्यों में जहां पर इन्होंने कब्जे किए थे तो इन्होंने सहायक संधि का उपयोग किया था, जिसके तहत इसे स्वीकार करने वाली रियासतें अपनी स्वतंत्र सेना नहीं रख सकती थी। मतलब हाथ पैर काट दिए राज्यों के। क्या हुआ, सहायक संधि ये लेकर क्या है, सहायक संधि के अनुसार क्या था, मतलब जो राज्य था, राजत्र राज्य अपने पास में स्वतंत्र सेना अपने सैनिक नहीं रख सकता था, ठीक है। कंपनी की तरफ से सुरक्षा मिलती थी और सहायक सेना के रखरखाव के लिए कंपनी को पैसा देना होता था। देखो क्या होता था, जैसे कि कोई राज्य है, ठीक है, ये एक राज्य है, इसके पास में अभी तक सेना थी, ठीक है, लेकिन कंपनी सहायक संधि लेकर के आएगी। सहायक संधि के अनुसार राज्य को अपनी सेना को भंग करना होता था और कंपनी अपनी सेना इनको दे दी थी इसकी इनकी सुरक्षा के लिए कि हम तुम्हारी सुरक्षा करेंगे, ये हमारी सेना है, ठीक है। साथ ही साथ जो सहायक जो ये सेना होती थी, सहायक सेना के रखरखाव के लिए कंपनी राज्य से पैसा लेती थी कि भाई इतना पैसा आप हमको दो, इसके बदले में हम आपको सिक्योरिटी देंगे। जैसे आजकल आप लोग देखते हो, जैसे कि हॉस्पिटल होता है या फिर जो मॉल वगैरह होते हैं या फिर जो स्कूल वगैरह होते हैं, वहां पर किसी सिक्योरिटी से ए, मतलब क्या होता है कि किसी सिक्योरिटी से बात कर ली जाती है सिक्योरिटी कंपनी से कि आप हमारे पूरे के पूरे हॉस्पिटल में या फिर कॉलेज में या फिर यूनिवर्सिटी में पूरी सिक्योरिटी तैनात करोगे, उसके बदले में हम तुमको महीने के इतने रुपए देंगे। आज भी ये होता है, ठीक है। तो सहायक संधि अंग्रेज लेकर के आए थे ये। फिर आगे क्या होता है, अगर भारतीय शासक ये रकम अदा करने से चूक जाती है, यानी कि सहायक संधि के अनुसार जो रकम तय की जाती थी कि एक महीने के इतने पैसे आप हमको दोगे, अगर वो पैसे देने से जो राजा होते थे वो चूक जाते थे तो जुर्माना के तौर पर उनका इलाका यानी जो उनकी जगह होती थी उस पर अपने कब्जे में ले लिया जाता, कंपनी राजा के इलाके को अपने कब्जे में ले लेती थी। उदाहरण के तौर पर गवर्नर जनरल एक थे बेलेजली, क्या नाम इनका, बेलेजली, सत्रह सौ अट्ठानवे से अठारह सौ पाँच तक ये गवर्नर जनरल रहे थे। इनके अवध में, इनके समय में क्या हुआ था, जो अवध है, अवध के नवाब को अठारह सौ एक में, अठारह सौ एक में अपना आधा इलाका कंपनी को सौंपने के लिए मजबूर कर दिया था कंपनी ने कि भाई आप अपना आधा इलाका हमको दो, क्योंकि आपने हमें जो तो तय जो कीमत थी वो आप हमको नहीं दे पाए हो, रकम नहीं दे पाए हो, ठीक है। और इसी आधार पर हैदराबाद के भी कई इलाके छीन लिए गए थे। तो ये सहायक संधि से इन्होंने क्या किया था, ए, मतलब अधिग्रहण कर लिया था कई सारे राज्यों के आधे इलाके में, किसी के चौथाई इलाके में, ऐसी इन्होंने हड़पना शुरू कर दिया था, ठीक है। अब रेजिडेंट किसे कहते हो, रेजिडेंट की ताकत क्या होती है, एक बार यहाँ पर देख लेते हैं रेजिडेंट की ताकत क्या होती थी। तो कंपनी के द्वारा नियुक्त किए गए रेजिडेंट के बारे में स्कॉटलैंड के एक अर्थशास्त्री जिनका और राजनीतिक दार्शनिक थे जेम्स मिल, जिनके बारे में पहले भी पार्ट वन में पढ़ चुके हैं, इन्होंने छोटी सी बात कही। क्या कहा है, दरअसल रेजिडेंट जो होते थे रियासत का राजा था। क्या था, कहा जा रहा है कि रेजिडेंट रियासत का राजा होता था, आ, हम उसे हस्तक्षेप की मनचाही निषेधाज्ञा यानी कि निर्देश, यानी आप जैसे चाहो वैसे हस्तक्षेप कर सकते हो, ठीक है। निषेधाज्ञा के तहत काम करने की छूट देते हैं। जो अंग्रेज थे, अंग्रेजों ने, कंपनी ने रेजिडेंट को मतलब निषेधाज्ञा दी थी, मनचाही निषेधाज्ञा, ठीक है, यानी कि आपको किसी भी प्रकार का कोई भी विरोध नहीं किया जाएगा, आप जो भी करोगे, ठीक है। यानी कि एक प्रकार से कंपनी के द्वारा जो रेजिडेंट होते थे एक प्रकार से रियासत का राजा होता था, ठीक है, और जो मेन नवाब होता था उसे नीचे रखा गया था, ठीक है। मेन जो निर्णय होता था, जो निर्णय को लेता था वो रेजिडेंट ही होता था, रियासत का राजा कहलाता था। और इस रेजिडेंट को जो भी ये निर्णय लेता था उसे पूरे निर्णय की छूट दे दी गई थी। जब तक स्थानीय राजा पूरी तरह से अधीनस्थ यानी कि दब्बूपन रहता था, मतलब अधीन रहता था, मतलब रेजिडेंट के अंडर में रहता था, रेजिडेंट के माफिक काम करता है, ये चीज़ें आराम से चलती रहती, यानी रेजिडेंट जैसा चाहता था वैसा जब तक ये जो स्थानीय राजा होते थे वो करते जाते थे तब तक काम चलता रहता था। और शासन के कामों में रेजिडेंट की दखलंदाजी के बिना सब कुछ चलता रहता था, ठीक है। जैसे कि कोई निर्णय लिया राजा ने, अगर वो रेजिडेंट के को भाया, ठीक है, रेजिडेंट को लगा कि हाँ बहुत ही अच्छा निर्णय लिया गया है, तो मतलब सब कुछ सही चल रहा है। लेकिन जैसे ही जब भी कुछ अलग तरह का घटता था, यानी कि जैसा ऐसा कोई निर्णय ले लिया गया जो रेजिडेंट के मन को नहीं भाया, तब क्या होता था, जब भी राजा का कोई ऐसा राजा कोई ऐसा रास्ता अपनाता था जिसे ब्रिटिश सरकार गलत मानती थी, तो टकराव और उथल पुथल पैदा हो जाता था। यहाँ पर रेजिडेंट के साथ में इनका टकराव होता था, फिर सेना आती थी, युद्ध होता था और फिर लड़ाई आगे बढ़ती थी। तो ये थी रेजिडेंट की ताकत। रेजिडेंट एक प्रकार का राजा होता था, अंग्रेजों द्वारा नियुक्त किया गया, किसका, रियासत का राजा, ठीक है। तो आई होप कि Part 2 में जो भी टॉपिक हमने एक्सप्लेन किया आपको समझ में आए होंगे। Part 3 में हम टीपू सुल्तान को समझेंगे, ठीक है। टीपू सुल्तान ने किस प्रकार से युद्ध लड़ा, कितना महान शासक था टीपू सुल्तान। इसके साथ ही साथ हम जो मराठा थे, मराठाओं के साथ में इनके क्या क्या युद्ध हुए और कंपनी का शासन कहाँ तक फैला, किस प्रकार से पूर्ण रूप से गुलाम बनाए, ये सारी जानकारी हम Part 3 में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद साथियों।